Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी डोसा बैटर बनाने की विधि, और आज मैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बताऊंगी ताकि आपका भी डोसा बिल्कुल बाज़ार जैसा क्रिस्पी क्रंची बहुत ही बढ़िया बने। और डोसा बढ़िया तभी बनता है जब हमारा बैटर बढ़िया हो। तो सारा मेजरमेंट मैं आज सही तरीके से बताऊंगी ताकि आपका भी बैटर बहुत ही बढ़िया बने और आपका भी डोसा बिल्कुल बाज़ार जैसा बने। डोसा बनाना अक्सर मुश्किल काम लगता है क्योंकि कई लोगों को नहीं पता होता है कि इसका बैटर कैसे अच्छे से बनता है। अगर बैटर बहुत अच्छे तरीके से बनेगा तो डोसा भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी ज़रूर बनेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा डोसा बहुत ही बढ़िया बन रहा है। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ बना करके, और आज मैं इसका बैटर का पूरी विधि बताऊँगी। एक एक प्रोसेस आप बहुत ध्यान से देखिएगा और वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर आपने वीडियो स्किप करके देखा तो आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, हम यहाँ पर बैटर बनाने के लिए लेंगे यहाँ पर तीन कटोरी हमने चावल लिया। आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए मेजरमेंट के लिए। हमारे पास डोसा वाला चावल नहीं था, आपके पास वो है तो वो ले सकते हैं। मैं नॉर्मल जो चावल बनाने के लिए रखती हूँ वही हमने ले लिया, हमारे घर में जो भी चावल अवेलेबल था। अगर आपके पास डोसा वाला चावल है तो वो ले लीजिए, नहीं है तो आप कोई भी चावल ले सकते हैं। यहाँ पर हम लेंगे एक कटोरी उड़द दाल। जिस कटोरी से हमने चावल लिया था उसी कटोरी से हम लेंगे यहाँ पर एक कटोरी उड़द दाल। एक चम्मच हम लेंगे मेथी दाना। उड़द दाल हमने यहाँ पर धुला हुआ लिया है, आपको यही वाला लेना है। मेथी दाना डालना जो है ऑप्शनल है, लेकिन मेथी दाना से बहुत ही बढ़िया सा कलर आता है। अब हम इसको भिगो करके रख देंगे सात से आठ घंटे के लिए। तीन चार बार हम इसको वॉश कर लेंगे और इसको हम पानी में भिगो करके छोड़ देंगे। तीनों चीज़ को हम एक साथ ही डाल देंगे। ये देखिए यहाँ पर पूरे हमने इसको आठ घंटे तक भिगो के रखा था। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं जब दबा रही हूँ इसको तो ये बहुत ही अच्छे से टूट रहा है। हमारा जो है दाल चावल बहुत ही अच्छे से फूलना चाहिए। ये प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब हम यहाँ पर इसको डाल देंगे मिक्सर जार में और इसको हम पीस लेंगे। इसको बहुत ही स्मूथ पीसना है अच्छे से। आपको पानी की ज़रूरत लगे तो आप पानी भी इसमें डाल करके पीस सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा नहीं डालना है, आधा ग्लास पानी करके डालना है। ये हमने एक कटोरी पोहा लिया है, बिल्कुल पतला वाला जो पोहा होता है वही आपको लेना है। ये हमने पहले नहीं डाला था, भिगोया था, अभी इसको जस्ट भिगोया है हमने, क्योंकि ये तुरंत ही फूल जाता है। इसको भी हम धो करके डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसको पीस लेंगे।
और सारे चावल, दाल और पोहा सब कुछ को हम बहुत ही अच्छे से स्मूथ पीस लेंगे। तो ये हमारा सारा बैटर यहाँ पर हमने पीस लिया है इसको बहुत ही अच्छे से। अब यहाँ पर ज़रूरत के हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ आपको कितना पानी लगेगा। जिस तरह से आप पकौड़े तलने के लिए आप बेसन घोलते हैं, उतना पतला हमें यहाँ पर बैटर चाहिए। इसमें हमने लगभग आधा ग्लास पानी और ऐड किया है। और बैटर की आप देख सकते हैं थिकनेस कितना है, वो मैं अभी आपको दिखा दूँगी। यहाँ पर अभी थोड़ा सा हम पानी और डाल रहे हैं मिक्सर को धो करके। आपको बैटर ना ही ज़्यादा पतला रखना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा, देखिए इस तरीके का बैटर होना चाहिए। और अब हम क्या करेंगे, इसको हम ढक करके 12 से 15 घंटे के लिए रख देंगे फर्मेंट होने के लिए। इसमें हम नमक अभी नहीं डालेंगे क्योंकि नमक जो है फर्मेंट होने की प्रोसेस को स्लो कर देता है, तो आप पहले नमक मत डालना। ये देखिए हमने यहाँ पर इसको पूरे 15 घंटे के लिए रखा था और बैटर कितना ज़्यादा यहाँ पर फूल गया है आप देख सकते हैं। जब हमने इसको मिलाया था बिल्कुल ये आधा था बर्तन में, अब ये पूरा भर चुका है और बहुत ही अच्छा फ्लफ़ी दिख रहा है। कुछ लोग आपको बोलेंगे कि दो से तीन घंटे में बैटर फर्मेंट हो जाता है, लेकिन ऐसा ही बिल्कुल गलत है। बैटर को फर्मेंट होने में गर्मी के दिनों में जो है बारह घंटे में हो जाता है, लेकिन सर्दी का दिन है तो आपको चौबीस घंटे भी लग सकते हैं। अभी का मौसम जो है नॉर्मल है, तो यहाँ पर हमने पूरे पंद्रह घंटे के लिए रखा था। और अब मैं यहाँ पर स्वाद के हिसाब से नमक डाल रही हूँ। आपको नमक बाद में ही डालना है। इस बैटर को आप रख करके चार से पाँच दिन तक आप इसको यूज कर सकते हैं फ्रिज में। इससे आप डोसा बनाइए या इडली बनाइए, बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बनेगा। और यहाँ पर मैं आपको बना करके दिखा देती हूँ इस बैटर से। और पूरा प्रोसेस आपको देखना है डोसा सांभर का, तो हमारे चैनल पे वो वीडियो भी अवेलेबल है, आप जा कर के देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मसाला डोसा बना रही हूँ। इस बैटर को आप चार से पाँच दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार ये फर्मेंट हो जाए तो उसके बाद चार पाँच दिनों तक आराम से ये रह जाता है और बिल्कुल बढ़िया डोसा बनेगा आपका भी। इस तरीके से अगर बनाएंगे तो कोई भी परेशानी नहीं आएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। थोड़ा सा यहाँ पर बस मेजरमेंट का ध्यान रखना है। आपने देखा जिस तरह से हमने यहाँ पर तीन कटोरी चावल लिया और आपको एक कटोरी दाल लेना है, एक कटोरी पोहा लेना है और एक चम्मच मेथी दाना। मेन इंग्रेडिएंट्स इनका जो है दाल चावल है, लेकिन पोहा डालने से डोसा हमारा काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी क्रंची बनता है और मेथी दाना डालने से जो है इसका कलर बहुत बढ़िया आता है। तो ये दोनों चीज़ जो है बिल्कुल ऑप्शनल है, पोहा और मेथी। अगर आप नहीं डालना चाहते तो नहीं डालें, लेकिन इससे बहुत ही बढ़िया बनता है हमारा डोसा।
और ये देखिए, हमने आपको एक बना करके दिखा दिया है। और डोसा बनाने के लिए आप हमेशा जो है डोसा तवा का ही इस्तेमाल करें, इससे बहुत ही बढ़िया आपका डोसा बनेगा। डोसा बनाते वक्त बस बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब आपका तवा गर्म हो जाए उसके बाद आप फ्लेम को लो कर दीजिए, उसके बाद ही इस पर बैटर डालिए। जब आप बैटर को अच्छे से फैला लेंगे तब आप फ्लेम को मीडियम कर दीजिए, तो आपका डोसा बहुत ही अच्छे से बनेगा। अगर आप फ्लेम को पहले से हाई रखेंगे तो ये अच्छा नहीं बनेगा। और जैसे ये थोड़ा सा पक जाए तो आपको किनारे से तेल डालना है ताकि ये आसानी से निकल जाए। उसके ऊपर हम मसाला डाल लेंगे। और जब ये दिखने लगे कि थोड़ा सा ऊपर से जला जला सा, तो समझ जाइए कि बहुत ही अच्छा क्रिस्पी हो चुका है। तब आपको इसको पलट देना है, पलटना नहीं है, फोल्ड कर देना है। तो इस तरीके से आपका भी डोसा काफ़ी बढ़िया बनेगा। तो फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।